हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Pitabread की रेसिपी, एकदम सॉफ्ट और टेस्टी। ये ज़्यादातर मिडल ईस्ट में पसंद की जाती है। इसे आप माइक्रोवेव में भी बेक कर सकते हैं और तवे पर भी बना सकते हैं। और आप इसको बीच में से कट करके इसमें अपने मनपसंद स्टफिंग भी भर सकते हैं। मिडल ईस्ट के लोग तो Pitabread के अंदर फलाफल, हमस, ताहिना पेस्ट, गार्लिक थूम और ढेर सारा सैलेड इसकी स्टफिंग पसंद करते हैं, मगर आप अपने मनपसंद अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं Pitabread की रेसिपी। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल में गुनगुना पानी। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और जैसे ही हमारी चीनी घुल जाती है तब हम इसमें डालेंगे अपना दो ही चम्मच Yeast. और Yeast डालने के बाद इसको मिक्स करके हम इसको एक्टिवेट होने के लिए पाँच मिनट के लिए ऐसे ही बाउल में छोड़ देंगे। पाँच मिनट में ही Yeast हमारी जो है एक्टिवेट हो जाती है। जब तक हमारी Yeast एक्टिवेट होती है तब तक हम लेते हैं एक बड़ा बाउल और इसमें निकालते हैं मैदा। और मैदे में डालेंगे थोड़ा सा नमक, बहुत थोड़ा सा लीजिएगा। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि चीनी जो है वो Yeast की जो है खुराक है, यानी कि उसको बहुत जल्दी एक्टिवेट करने में मदद करती है और नमक उसका दुश्मन है। तो आप जब भी Yeast की चीज़ बनाए इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। और हमारे देखिए कितना बढ़िया एक्टिवेट हुई है Yeast. इसको इसे मिक्स कर देते हैं और इसको मिक्स करने के बाद में इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, जितनी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि हमें इसका जो है डो बनाना है और सॉफ्ट सा डो बनेगा। क्योंकि हमने इसमें Yeast डाली तो इस बात का ध्यान रखिएगा, Yeast की वजह से हमारा जो डो है काफ़ी स्टिकी होगा। तो इसको पहले तो हम हाथ से अच्छे से बना लेते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा सा होता है ये, और इसको मगर हमें बहुत मलना होता है इसको सेट करने के लिए। जितना हम मलेंगे उतना अच्छा है। तो इसको मलने के लिए मैं नीचे सरफेस पे रख रही हूँ। पहले थोड़ा सा लगाएँगे oil जिससे चिपके नहीं, और थोड़ा सा ऊपर भी लगा लेते हैं। अब जब हम इसको मलेंगे तो आप ध्यान दीजिएगा, शुरू शुरू में देखिए कितना स्टिकी है, टूट रहा है। जब तक ये बिल्कुल स्मूथ ना हो जाए हमें तब तक इसको मलना है। और इसको स्मूथ होने में कम से कम पाँच से सात मिनट लगते हैं। तो लगातार आप इसको जब तक ऐसे ही मल लीजिएगा। जरूरत पड़े तो बीच में थोड़ा सा oil और लगा सकते हैं, चाहे तो मैदा भी लगा सकते हैं। और ये देखिए हमारा डो अब काफ़ी स्मूथ हो चुका है, अच्छे से सेट हो गया। तो इसको वापस से उसी बर्तन में ही रख देंगे ताकि ये एक्टिवेट हो जाए। तो इसको मैं ढक के रखूंगी दो घंटे के लिए कहीं गर्म जगह पे, जिससे अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। और दो घंटे बाद देखिए फूल कर कितना ऊंचा हो गया है। इसमें से पहले पंच मार के हवा निकाल देते हैं इसकी। ये देखिए, और ये देखिए हमारा डो कितना अच्छा एक्टिवेट हुआ है। इसमें जालियां आपको दिखाई दे रही होंगी ना, ये है बिल्कुल परफेक्ट खमीर उठा है इसके अंदर। तो इसको वापस निकाल लेते हैं सरफेस पर। इसमें थोड़ी सी डालेंगे इस बार मैदा, और मैदा डाल के इसको दोबारा से मलेंगे हल्का सा।
आप चाहे तो oil भी लगा सकते हैं, मगर मैदा से बहुत अच्छा मला जाता है। जो आपको पसंद है, जो आपको कंफर्टेबल लगे, आप वैसे मलिए। अब इसको जो है मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक पार्ट्स वापस उसी में रख देती हूँ। अब इसमें से मैं इक्वल पार्ट्स की लोई बना लूँगी। तो पहले डो को ऐसे लंबा कर लीजिए और फिर नाइफ लेके फटाफट फटाफट इसके पीसेस कट कर लीजिए। तो हमारे बराबर साइज़ की लोइयाँ बन जाती हैं। अब एक एक पार्ट उठाइए, चाहे तो आप ऐसे राउंड घुमा लीजिए, चाहे नीचे की तरफ़ से आप टक भी कर सकते हैं। हमारी लोई बनने से मतलब है लोई बन के हमारी तैयार हो गई सारी। अब इसके बाद हम इसको बेलना है। तो बेलने के लिए मैंने सरफेस पे थोड़ी सी मैदा डाली है और अब इसको फटाफट से बेलन से बेल लेते हैं। इसको नॉर्मल रोटी की तरह बेलेगा, ना बहुत ज़्यादा मोटा हो ना बहुत ज़्यादा पतला, क्योंकि इसमें खमीर इतना उठा हुआ है कि ऑलरेडी जब हम डालेंगे तवे पे तुरंत ये फूल जाएगा। तो लेते हैं इसको फटाफट से गरम गरम तवे पर डालते हैं और आप ये देखिए, जैसे इसमें ऊपर की तरफ़ से थोड़े थोड़े से आपको ये दिखाई दे रहे तुरंत इसको पलट दीजिए और जैसे ही दूसरी साइड से थोड़ा सा फूलना शुरू होता है, तुरंत आप इसको दोबारा से पलट दीजिए और अब देखिएगा कितनी जल्दी और कितना बढ़िया हमारा फूल के देखिए तैयार होता है। और इसी तरीके से अपनी सारी पीटा ब्रेड्स फटाफट फटाफट हम बना के तैयार कर लेंगे और हमारी हर पीटा ब्रेड देखिएगा, इसी तरीके से एकदम बढ़िया फूल फूल के तैयार आएगी। और अगर आप इसको माइक्रोवेव में बेक करना चाहते हैं तो पहले अपने माइक्रोवेव को 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे प्रीहीट कर लीजिएगा और फिर प्री हीटेड अवन में इसको 15 से 20 मिनट के लिए रख दीजिएगा। उसमें भी ऐसी ही फूली फूली बनकर तैयार आएँगी। मगर हाँ उसमें ब्रेड का कलर एकदम प्लेन आएगा। और हाँ इनको बनाने के बाद हमेशा कपड़े में अच्छे से रैप करके रखें तो एकदम सॉफ्ट बनी रहती है। ये देखिए आप, कभी भी इनको देखिएगा एकदम सॉफ्ट मिलेंगी आपको ये। और जब भी आपको स्टफ्ड pitabread बनानी हो तो आप तुरंत अपनी pitabread को लीजिए, नाइफ से इसको कट कर दीजिए बीच में से। ये सभी एकदम सॉफ्ट और फूली फूली होती हैं। फिर इनको काटने के बाद बीच में से आप इस तरीके से करके इसको खोलिए और फिर अपनी मनपसंद इसके अंदर फिलिंग भर दीजिए। ये खाने में बहुत ही अमेजिंग लगती है और इनके अंदर का टेक्सचर देखिए। ये देखिए, हमारी हर pitabread बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है और सभी एकदम सॉफ्ट भी हैं। ये देखिए, देखा आपने कितना आसान है घर में pitabread बनाना। ये बिल्कुल हमारे देसी कुलचे की तरह, आप इसको जैसे चाहे वैसे सर्व कर सकते हैं अपना देसी स्टाइल में। इसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगाइए, थोड़ा सा इसके ऊपर डालिए लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा डालिए कटा हुआ हरा धनिया। जैसे भी चाहें आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी तो pitabread बनके तैयार है खाने के लिए। अगर आप चाहते हैं बिल्कुल मिडल ईस्ट की तरह जैसे दुबई में मिलती है, तो आप इसके अंदर फिलिंग ज़रूर भर के बनाइएगा, वो भी फलाफल, हमस, ताहिरा पेस्ट और साथ में गार्लिक थूम भी। और सैलेड में तो बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा, खीरा, टमाटर, लेटस जो भी आपको पसंद है सब इसमें भर दीजिएगा। और ये खाने में बहुत ही अमेजिंग लगता है, इसलिए एक बार तो बनाना बनता है। तो फ्रेंड्स, अब आप लोग भी pitabread घर में बनाएँ, खाएँ और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।